नमस्कार मित्रों, प्रस्तु थै पंडित गोपाल प्रसात व्यास की हास्य कविता हाई न बूढ़ा मुझे कहो तुम सब्द कोस में प्रिये और भी बहुत गालिया मिल जाएंगी जो चाहे सु कहो मगर तुम मेरी उमर की डोर गहो तुम हाई न बूढ़ा मुझे कहो तुम क्या कहती हूँ दांत जड़ रहे क्या कहती हूँ दांत जड़ रहे अच्छा है वेदान्त आएगा दांत बनाने वालों का भी अरी भला कुछ हो जाएगा बालों पर आ रही सफेदी टोकू मत इसको आने दू मेरे सिर की इस कालिक को सुहे सुयम ही मिट जाने दू जब तक पूरी तरह चांदनी नहीं चांद पर लहर आएगी तब तक तन के ताज महल पर गोरी नहीं दलच पाएगी जुकी कमर की ओर न देखो जुकी कमर की ओर न देखो विनय बढ़ रही है जीवन में तन में क्या रखा है रूप सी जहाक सको तू जहाको मन में अरी पुराने गिरीस रंगों से ही बहता निर्मल सूता है कभी न कभी बूढ़ा हूता है मेरे मन में सुनो सुनैने दिन भर इधर उधर होती है और रात के अंधियारे में बेहत खुदर पुदर होती है रात मुझे गोरी लगती है प्रात मुझे लगता है भूढ़ा बिखरे तारे ऐसे लगती जैसे फैल रहा हो कूड़ा सुरगंगा चंबल लगती है सातों रिसी लगते हैं डाकू ओस नहीं आ रहे पसीने पवनफटी मारा हो चाकू मेरे मन का मुरगा तुमको हर दम बांग दिया करता है तुम जिसको बूढ़ा कहती वहां क्या-क्या स्वांग किया करता है बूढ़ा बगुला ही सागर में ले पाता गहरा गोता है कभी न कभी बूढ़ा होता है भटक रहे हो कहां व्रद्ध बरगत की छाय घनी होती है अरी पुराने हीरे की कीमत दुगनी दुगनी होती है बात पुरानी है कि पुराने चावल फार हुआ करते हैं और पुराने पान बड़े ही लज़दार हुआ करते हैं फर्म पुरानी से डीलिंग करना सदय चोखा होता है नई कम्पनी से तो नवले अक्सर ही धोखा होता है कौन दाओं कितना गहरा है नया खिलाडी कैसे जाने अरी पुराने हत कंडों को नया बांगुरू क्या पहचाने कि ये कराय पर नवस्खिया फेर दिया करता पोता है कभी न कभी बुढ़ा होता है वर्स हजारों हुए राम के अब तक सेव नहीं आई है कृष्ण चंद्र की किसी मूर्ती में तुमने मूझ कहीं पाई है वर्स चोहत्तर के होकर भी नहरू कल तक तने हुए थे 60 साल के लाल वहादुर देखा गुटका बने हुए थे अपने दादा कृपलानी को कोई बुढ़ा कह सकता है बुढ़े चरण सिंग की चोटें कोई जोधा सह सकता है मैं तो इन सब से छोटा हूँ क्यों मुझ को बुढ़ा बतलाती तुम करती परिहास मगर मेरी चाती तो बैठी जाती मित्रों घटना सही नहीं है यह किस्सा मैंना तोता है कभी न कभी बुढ़ा होता है